नमस्कार, मैं doctor Smriti Mishra, consultant obstetrics and gynaecology department, Vaidic hospital, Juhi Gaushala, Kanpur. आज हम लोग बात करते हैं महिलाओं में पाई जाने वाली एक बहुत कॉमन बीमारी की, जिसको हम लोग PCOS के नाम से जानते हैं। ये महिलाओं में रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में पाई जाने वाली, या ये कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली एंडोक्राइनल डिसऑर्डर है। ये लगभग पाँच से पंद्रह प्रतिशत की जनसंख्या में इसको हम लोग देखते हैं। इस समय निकट भविष्य में देखा गया है कि इसका इंसिडेंस एकदम से काफ़ी बढ़ा है और इस बारे में जानकारी ही इसके बचाव को बताती है। आइए इसके कारणों के बारे में जानते हैं। ये जानते हैं PCOS के कारणों के बारे में। ये एक मल्टीफैक्टोरियल डिजीज़ है। इसके कई सारे फैक्टर्स हैं, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं जैसे कि स्ट्रेस, जैसे कि एंजाइटी, जैसे कि ईटिंग हैबिट्स। अगर आपकी ईटिंग हैबिट्स गलत हैं, आप जंक फूड बहुत ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, आप high carbohydrate, high low protein and high fat diet अगर प्रेफर करते हैं, तो ऐसी महिलाओं में देखा गया है कि PCOS की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। इसके अलावा ये complex functional ovarian hyper androgenism की स्टेट है, यानी कि इसमें मेल हार्मोन्स, जिसको कि मेनली जिसमें हम टेस्टोस्टेरोन को जानते हैं, तो टेस्टोस्टेरोन की जो लेवल्स हैं वो शरीर में बढ़े हुए आते हैं, जिस वजह से गोनाडोट्रोपिन हार्मोन्स जो हैं वो ऑल्टर्ड स्टेट में रहते हैं। इस वजह से डिस्टर्ब्ड ओव्यूलेशन होता है। डिस्टर्ब्ड ओव्यूलेशन का मतलब है कि जो एग बनने की प्रोसेस है वो पूरी डिस्टर्ब होती है। वो बजाय एक प्रॉपर एग, जिस तरह से हर ओवरी में हर महीने में एक प्रॉपर एग बनता है, वो पूरी प्रक्रिया ही डिस्टर्ब हो जाती है। इसके बजाय उस ओवरी में बहुत सारी मल्टीपल आपको पानी से भरी हुई सिस्ट लाइक अपीयरेंस में बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी, जिसको कि हम लोग पर्ल नेक अपीयरेंस भी कहते हैं। ओवरी का साइज बल्कि हो जाता है और देखने से ये बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे पानी से भरी छोटी-छोटी थैलियां जो हैं वो किनारे-किनारे उसके चारों ओर व्यवस्थित हैं। इसके अलावा आप ये भी समझ सकते हैं कि कई बार इसके कारणों का कुछ पता नहीं चल पाता है। आइए समझते हैं उन साइन एंड सिम्टम्स को, उन परेशानियों को जिनको लेकर के महिलाएं डॉक्टर के पास आती हैं अपनी समस्याओं को लेकर। सबसे पहला कारण जिस वजह से वो डॉक्टर के पास आती हैं वो है मेंस्ट्रुअल एबनॉर्मेलिटीज़। ये तीन तरह की मेनली पाई जाती हैं कि या तो ओलिगोमेनोरिया है, यानी कि पीरियड्स का कम होना। इसका अर्थ है कि यदि एक साल में नौ बार से कम महीना आता है तो उसको ओलिगोमेनोरिया की श्रेणी में रखते हैं। दूसरा है डिलेड पीरियड्स, यानी कि दो पीरियड्स के बीच में यदि पैंतीस दिन से ज़्यादा का समय है तो उसको डिलेड पीरियड्स की श्रेणी में रखा जाता है। तीसरा है सेकेंडरी एमेनोरिया, यानी कि महीने का लगभग छः महीने या उससे ज़्यादा समय की अवधि तक ना होना। दूसरा जो मेन सिम्टम लेके आती हैं वो है इनफर्टिलिटी। जो मेन कंप्लेंट है कि डॉक्टर साहब हमारी शादी को इतना समय हो गया, बच्चे नहीं हो रहे। कारण कारण सिर्फ यही है कि या तो ओव्यूलेशन सप्रेस्ड है, इसके अलावा पीरियड साइकिल रेगुलर नहीं होती। तीसरा है कि इन महिलाओं में देखा गया है कि जनरली मिसकैरेजेस के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ में ओवरीज जो हैं वो बल्कि हो जाती हैं और उसमें चारों ओर सिस्ट लाइक अपीयरेंस जो होता है वो एक पर्ल लाइक अपीयरेंस देता है। इस वजह से इसमें हार्मोनल इम्बैलेंसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, मेल हार्मोन्स बहुत ज़्यादा बन जाते हैं, जिस वजह से छोटी बच्चियां या कई बार महिलाएं भी अपनी स्किन की प्रॉब्लम को लेके आती हैं, जिसमें से मुख्यतः एक्ने और हर्सुटिज्म की समस्याएं आती हैं। एक्ने मतलब बड़े-बड़े पिंपल्स, जिसको सामान्य बोलचाल में कहते हैं, पिंपल्स का होना, या फिर हर्सुटिज्म ऐसे चेहरे पर ऐसी स्थितियों में बाल आना जो कि जनरली मेल पार्टनर्स में देखे जाते हैं, जैसे कि चीक्स पे, चिन पे, नीचे नेक पे या अपर लिप पे। अगर इन जगहों पे हेयर आते हैं तो वो मेल प्रीडिस्पोजिशन लाइक लगता है, इसको हर्सुटिज्म कहते हैं। इसके अलावा महिलाओं में एलोपेशिया की प्रॉब्लम भी देखी गई है। इसमें मेल लाइक बाल्डनेस देखी गई है कि बाल पतले हो जाते हैं और बाल का झड़ना भी बहुत ज़्यादा कॉमन है। एक कंडीशन है हाइपरथिकोसिस, इसमें सीवियर PCOS में देखा गया है कि एंड्रोजन लेवल्स इतने हाई होते हैं कि उसमें मसल मास बढ़ जाता है और मांसपेशियां जो हैं वो बहुत अच्छे से बन जाती हैं। इसके अलावा जो आवाज़ होती है वो भारी होने लगती है। एक जो सबसे कॉमन प्रॉब्लम देखी गई है वो है ओबेसिटी, यानी कि मोटापे की। महिलाओं में जिनको PCOS है वो उनमें से 80% महिलाएं अपने नियमित वेट से कहीं ज़्यादा होती हैं। आइए जानते हैं कि PCOS मेटाबॉलिज्म को किस तरह से इफेक्ट करता है। अक्सर देखा गया है कि PCOS वाली महिलाओं में ब्लड प्रेशर हायर लेवल पे रहता है, मोटापा बढ़ जाता है और वेस्ट सर्कमफ्रेंस भी काफ़ी बढ़ा हुआ होता है। इसके अलावा ट्राइग्लिसराइड लेवल्स काफ़ी बढ़े होते हैं। इस तरह की महिलाओं में टाइप टू डायबिटीज़ का इंसिडेंस काफ़ी बढ़ जाता है। यह लगभग 10% महिलाओं में तो रहता ही है। इसके अलावा ग्लूकोज टॉलरेंस जो है वो कम हो जाती है, रादर ये कहें कि ग्लूकोज इंटॉलरेंस हो जाती है। लगभग 30 से 40% महिलाओं में ग्लूकोज इंटॉलरेंस देखा गया है और इंसुलिन रेजिस्टेंस भी इस PCOS नाम की बीमारी में बहुत कॉमन है। आइए जानते हैं PCOS के उपचार और निदान के बारे में। PCOS एक लाइफ स्टाइल रिलेटेड डिजीज़ है। यदि महिलाओं में जिनमें इस बीमारी की शुरुआत है या किशोरावस्था में जो बच्चियां आती हैं PCOS की समस्या लेके, यदि उनको केवल यही समझाया जाए कि आपके पास यदि कोई सिवाय इसके कि अल्ट्रासाउंड में पर्ल नेक अपीयरेंस है या फिर सिस्ट पाई गई हैं और कोई सिम्टम्स नहीं है, तो केवल आप सिंपली अपनी हेल्दी लाइफस्टाइल से, जिसमें कि गुड डाइट, जिसमें लो कार्बोहाइड्रेट्स हो, हाई प्रोटीन है और लो फैट है, ऐसी डाइट हो, जंक फूड अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा regular exercise which is very very important. Regular exercise बहुत ज़्यादा मायने रखती है अपने वेट को कंट्रोल रखने में। PCOS एक ऐसी बीमारी है जिसमें अगर वेट को कंट्रोल रखा जाए और साथ में गुड डाइट ली जाए तो इस बीमारी को काफ़ी हद तक हम लोग ठीक भी कर सकते हैं और कंट्रोल भी कर सकते हैं। इस बीमारी में रिकरेंस होने के चांसेस भी और कम हो जाते हैं। इसके अलावा कई बार पीरियड्स की जो एबनॉर्मलिटीज़ होती हैं, पीरियड्स में प्रॉब्लम होती हैं, उनको ठीक करने के लिए हम लोग ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स यूज़ करते हैं, जिसमें ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टिन पिल्स होती हैं, मेड्रोक्सी प्रोजेस्ट्रॉन एसिटेट होता है, या फिर कभी-कभी इंसुलिन रेजिस्टेंस की स्थिति में हम लोग मेटफॉर्मिन का भी यूज़ करते हैं। ये सभी चीज़ें आप PCOS को कंट्रोल रखने में और उसको क्योर करने में काफ़ी हेल्पफुल होती हैं। इन एक्सट्रीम केसेस कभी-कभी हम लोगों को एंटी एंड्रोजेनिक ड्रग्स का भी यूज़ करना पड़ता है, जैसे कि स्पायरोनोलैक्टोन या फिनास्ट्राइड। इसके अलावा in very extreme cases G N R H analogues का भी यूज़ करते हैं। मोर और लेस अगर केवल इतना ही समझा जाए कि PCOS को जितना समझना आसान है उतना ही इसकी थेरेपी भी आसान है। थेरेपी में ड्रग्स को अगर आप सेकेंडरी माने तो प्राइमरी इंपॉर्टेंस जो है हम लोग weight reduction, healthy diet, no junk food and regular exercise, ये सब चीज़ों से आप अपने इस PCOS को कंट्रोल कर सकते हैं एंड क्योर कर सकते हैं। Thank you.